सब्सक्राइब कीजिए सुपर्शिवानी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस रेस्पी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए हलो दोस्तों मैं हुर्शिवानी आप देख रहे हैं मेरे चैनल सुपर्शिवानी आज हम बनाएंगे पीनट बटर बनाना स्मूधी यह पीने में टीस्टी होने के साथ हल्दी भी होती है और यह बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है तो चलिए इस पीनट बटर बनाना स् हम लेंगे यहां पर 3-4 बनाना और हम लेंगे 2 टीबल स्पून पीनट बटर यह होमेट पीनट बटर है इसकी रेसिपी आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं हनी यानी शहद हम लेंगे यहां पर 1 टीबल स्पून कंडेंस्ट मिल्क हम लेंगे यहां पर 3-4 सबसे पहले इन बनाना को हम छील लेंगे फिर उसके बाद इनके चोटे पीसिस कर लेंगे और मैंने इन बनाना को कट कर लिया है अब हमें एक ब्लेंडिक जा लेंगे इसमें हम डालेंगे स्लाइस कियवे बनाना अब इसमें हम डालेंगे दो टेविल स्पून पीनट बटर उसके बाद इसमें हम डालेंगे हनी अब इसमें जाएगा कंडेंस मिल्क उसके बाद इसमें जाएगा फुल फैट मिल्क और यहां पर बचा हुआ मिल्क हम बनाना के ब्लेंड होने के बाद एड़ करेंगे नहीं तो हमारे बनाना यहां पर अच्छे से ब्लेंड नहीं होंगे अब हम इस जार को कवर कर देंगे अब हम इसमें बचा हुआ मिल्क अड़ कर देंगे आइस क्यूब से अड़ करेंगे और फिर से जार को कवर कर देंगे और अब हम इसे थोड़ी देर और बलेंड कर लेंगे और यह अच्य से बलेंड हो गया है अब हम इसे सरग करेंगे अब हम इस peanut butter banana smoothie को गुलाव की पंखुडियों से सजा देंगे टेस्टी peanut butter banana smoothie रेड़ी है और आप भी इसे कभी में बना कर सरग कर सकते हैं दोस्तो टेस्टी रेसिपी इसका घजाना कहा है? घजाना यहान Langrifik चेना रसखुल्ला बनाने के लिए चेना अच्छे से मैश होना चाहिए जतना अच्छे से मैश होगा रसघुल्लै उतने ही टेस्टी बनेगे देखिए जटपट वेज बिर्यानी आप देखाने के लिए तयार है टीस्टी एन यमी रेसिपीज बना के आपको दिखाऊंगे जानिए रेसिपीज से जुड़ी हर छोटी बड़ी बार सर्च करिए मेरा चैनल सुपरशिवानी यूट्यूब पर लेटिस्ट अब्डेट्स के लिए मेरे चैनल सुपरशिवानी को सब्सक्राइब करें और अपनी फेवरेट रेसिपी देखने के लिए वीडियो लिंक्स पर क्लिक करें